मेरे पहरे देशवाषियों, समाज की मनो रचनावे अभी बदलाव कभी कभी बहुत बढ़ी चुनोपी का कारण बन जाता है। हमारा हर देशवाषी ब्रस्टाचार की दिमक से परिशान रहा है। हर सर के प्रस्टाचान ने सामान ने मानवी का व्यवस्ताओं के प्रति विश्वाथ तोड़ दिया है। उसको अपनी योग्यता च्छमता का प्रति अन्याय की जो गुष्णा होता है वो राश्ट की प्रग्रति में नुक्षान करता है। आरिसलिये मैं बाव्यापा गुरुब से प्रस्टाचान के खिलाफ जंग छेडा है। मैं जानता हूँ इसकी कीमत मुझे चुकानी पड़ती हैं। मेरी प्रतिष्ठा को चुवा कर आनी पड़ती हैं लेकिन राश्ट से बड़ी मेरी प्रतिष्ठा नहीं हो सकती है। रास के सपनों से बड़ा मेरा सपना नहीं करो सब्धाइद ए Ima aN 2 के साथ ब्रस्टाइचार के खिलाब मेरी लडाई चारी रहें तीव्रगती से जारी रहेगी और ब्रस्टाचारियों पर कारवाई चुरूर होगी मैं ब्रस्टाचारियों के लिए भैका बाता हूं पादा करना चाहता हूं ताकि देश के सामान नागरी को लूट रेगी जो परंपरा बनी है उस परंपरा को मुझे रोकना है लेकिन सबसे बड़ी नई चुनोती आई है ब्रस्टाचारियों से निपटना तो है ही लेकिन समाज जीवन में उच्च स्तर पर एक जो परिवर्तन आया है वो सबसे बड़ी चुनोती भी है और एक समाज के लिए सबसे बड़ी चिंता भी है क्या कोई कल्पना कर सकता है कि मेरे ही देश में इतना महान संविदान हमारे पास होने के बाउजित हैं कुछ ऐसे लोग निकल रहे हैं जो प्रष्टा चार का महिमा मंदन कर रहे हैं खुले आम ब्रष्टा चार का जैजेकार कर रहे हैं समाज में इस प्रकार के बीज बोने का जो प्यास हो रहा है ब्रष्टा चार का जो महिमा मंदन हो रहा है ब्रष्टा चारियों के स्विकार्यता बढ़ाने का जो निरंतर प्यास चल रहा है वो स्वस्त समाज के लिए प्रस्टाचारियों के प्रति समाज में दूरी बनाए रखने से ही किसी भी प्रस्टाचारी को प्रुष रास्ते पर जाने से डर लगेगा। उसको लेकर प्रोसी देश के नाते चिन्ता होना मैं इसको समझ सकता हूँ। हिंदू वहां के अलपसंक्यक उस समुधाय की सुरक्षा सुनिस्चित हो। बारद हमेशा चाहता है कि हमारे प्रोसी देश सूख और शांती के मार्क पर चले। शांती के प्रति हमारा कमिट्मेंट है, हमारे संसकार है, हमाने वाले दिनों में, बंगला देश के विकास यात्रा में, हमेशा हमारा सुपचिंतन ही रहेगा, क्योंकि हम मानवजाद की भलाई सोचने वाले लोग हैं।